Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. आज की वीडियो में मैं आपको केले के पेड़ की पूजा आप कैसे कर सकते हैं हर गुरुवार को यानी बृहस्पतिवार को ये बताने वाली हूँ। अगर आपने व्रत रखा है तो भी, और अगर व्रत नहीं रखा है और आप सिर्फ केले के पेड़ की पूजा करना चाहते हैं तो भी आप इस प्रकार से पूजा कर सकते हैं। बृहस्पतिवार को आप भगवान विष्णु का व्रत किस प्रकार से कर सकते हैं, इस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सुबह सुबह आप पूजा करें। विष्णु जी की पूजा करने के बाद, अपने मंदिर की पूजा करने के बाद केले के पेड़ की पूजा करें। तो ये देखिए, जो केले का पेड़ होगा उसके आजू बाजू अच्छे से साफ करें। अगर गमले में लगाया हो तो गमले में पूजा करें और ज़मीन में मेरी तरह लगाया हो तो ज़मीन में पूजा करें। इसके बाद आपको हल्दी से, आपका अगर गमला होगा या अगर आपने जो पेड़ लगाया है उसके पास क्यारी बनाई होगी तो उस पर आपको हल्दी से लीपना है। आप इसे हर हफ्ते भी हल्दी से लीप सकते हैं ऐसे पेड़ के पास। आप हर एकादशी को भी कर सकते हैं, दो बार मतलब महीने में, या फिर महीने में एक बार भी कर सकते हैं, जैसा आपका मन करे। वैसे आप अगर हर एकादशी को करेंगे तो भी काफ़ी होगा। इसके बाद एक जल के लोटे में हम हल्दी, चंदन, थोड़ा सा गुड़ और थोड़ी सी भीगी हुई चने की दाल डालेंगे। भगवान विष्णु की गुरुवार की जो ये पूजा होती है, केले के पेड़ की जो पूजा होती है, इसमें भीगी हुई चने की दाल का बहुत विशेष महत्व होता है। तो भीगी हुई चने की दाल आपको पूजा में ज़रूर से लेनी है। मैंने लोटे में फूल भी ऐड कर लिए थे। तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः बोलते हुए, जय भगवान विष्णु, हरे राम हरे कृष्ण बोलते हुए आपको अपनी ये पूजा करनी है। आप जो चाहें वो बोल सकते हैं। इसके बाद भगवान विष्णु की पूजा में हल्दी और चंदन दोनों का ही यूज़ होता है। तो केले के वृक्ष पर भी हम हल्दी अर्पित करेंगे। हल्दी आप ज़रूर से अर्पित करें और उसी के साथ साथ चंदन भी ज़रूर से अर्पित करें। तो ये देखिए, सारे पत्ते, मेरा पेड़ बहुत छोटा सा है इसलिए इस पर 5 ही पत्ते हैं, तो मैं सभी पत्तों पर हल्दी लगा रही हूँ। आप अगर ज़्यादा पत्ते, वैसे तो अगर आपने गमले में लगाया होगा और घर में पूजा के लिए लगाया होगा तो पेड़ छोटा ही होगा, तो आप पत्तों पर भी हल्दी लगाएं, चंदन लगाएं। इसके बाद चावल हम कैसे चढ़ाते हैं, चावलों को आपको थोड़ी सी हल्दी में रंग कर फिर वो पीले चावल चढ़ाने होते हैं। तो ये देखिए, कुछ इस प्रकार से पीले चावल चढ़ाने के बाद हम पीला जनेऊ या पीली मोली जो भी आप लें वो आपको चढ़ानी है। इसके बाद हम कुछ फूल चढ़ाएंगे। पीले फूल हो तो बहुत अच्छी बात है, वरना जो भी फूल मिल जाए उनसे आप पूजा कर सकते हैं। इसके बाद हम भीगी हुई चने की दाल चढ़ाएंगे। थोड़ी सी भी आप 1 चम्मच चने की दाल भी भिगो सकते हैं पूजा के लिए, ज़्यादा नहीं भी भिगोएं तो, पर अगर आपने गुरुवार के व्रत रखे हैं तो फिर आप ज़्यादा ही अमाउंट में भिगोएं, क्योंकि फिर वो आपको खाने के लिए भी लगेंगे। इसके बाद गुड़ का एकदम थोड़ा सा प्रसाद आप पेड़ में अर्पित करें और बाकी साइड में रख दें, क्योंकि वरना चींटियां लग सकती हैं आपके पेड़ में। और बाद में ही गुड़ और चने की दाल का जो भी प्रसाद है ये आप ग्रहण कर सकते हैं। इसके बाद केले का प्रसाद ज़रूर से चढ़ाएं।
कोई और फल भी आप ले सकते हैं, पर आज के दिन आपको केला खाना नहीं होता है। जिनका भी व्रत होता है वो केला ग्रहण नहीं करेंगे। इसके बाद धूप दीप दिखा देंगे। आज के दिन आप अपना सर ना धोएं, कपड़े ना धोएं, नाखून ना काटें। यही सब जो प्रिकॉशंस होते हैं वो हमें बृहस्पतिवार के दिन जो कॉमन लेने होते हैं वही आपको इस गुरुवार पर भी लेने हैं जिस पर आप अपने केले के वृक्ष की पूजा करेंगे। तो आप इसी तरीके से प्रत्येक गुरुवार को केले के वृक्ष की पूजा कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल Sai khushi creations को ज़रूर से सब्सक्राइब करें एंड मुझे Instagram पर भी फॉलो करें। इस वीडियो को अपने सगे संबंधियों के साथ, रिश्तेदारों के साथ शेयर करके पुण्य का भागी बने। Thank you very much for watching. Please like, share, subscribe. Thank you.